हेलो इस्ट्रेंट्स वेल्कम बैक तो मैं चैनल और इस वीडियो में आप देखेंगे क्लास स्टेंथ मैथमेटिक्स चैप्टर फोर जिसका नाम है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन और एक्सरसाइज चले यह 5.3 एक्सरसाइज 5.3 का कुश्चन नंबर 8 आपके सामने हैं और य और फिर सॉलूशन की तरफ बढ़ेंगे हम कुश्चन नमर 8 कहता है find the sum of first 51 terms ठीक है जैसे जैसे पढ़ेंगे हम given लिखते रहेंगे ठीक है आपके कुश्चन में कह रहा है कि first 51 terms यानि यह n दे रखा है n की value है 51 terms of an ap whose second and third terms are 14 and 18 यानि second term a2 आपको दे रखा है 14 और a3 आपको दे रखा है यहाँ पर 18 अब यहाँ पर देखी दौनों consecutive terms है second term and third term ठीक है और question में क्या किया रहा है आपको sn निकालना है formula अगर मैं यहाँ पर लिखूँ sn का तो हमें पता है sn का formula है n over 2 2a plus n minus 1 into d यह आपको मालूम है first term नहीं मालूम and common difference नहीं मालूम तो हमें यह मालूम है कि common difference क्या होगा common difference होगा third term में से second term को अगर minus कर दे तो common difference आ जाएगा यानि 18 minus 14 कर दे तो number 4 ठीक है 4 जो होगा आपका common difference होगा अब common difference आपका 4 आ गया तो यहाँ से second term या third term जिससे भी आप चाहें first term निकाल सकते हैं मैं a2 लेके चलूँगा a2 को हम लिख सकते हैं a plus 2 minus 1 into d यानिके a plus d और a plus d कितना है यहाँ पर 14 14 दे रखा है ठीक है तो d की यहाँ पर अगर value रख दो मैं 4 is equal to 14 तो a यहाँ से आ जाएगा 14 minus 4 यानिके 10 ठीक है तो आपके पास first term भी आगई 10 common difference भी आगई 4 यहाँ पर ठीक है first term 10 अगई अब यहाँ पर आप निकाल सकते हैं sum of first 51 term ठीक है यहाँ निकालूँगा मैं यहाँ पर ठीक है formula दे रखा है number of terms यहाँ पर दे रखी है तो s n निकाल लेंगे यहाँ से n की value है 51 over 2 2 into a क्या है आपके पास 10 है plus n minus 1 n क्या है 51 51 minus 1 d दे रखा है 4 यह values हमने put कर दी है exactly same जो values यहाँ से हमने निकाल लेती है d और a की value निकाल लेती है यहाँ पर put कर ली आप इसको solve कर लेंगे simply आइचा solve करने पर पहले आप दिमाग लगाईएगा ताकि solution को आप easy बना सके multiplication addition जो भी आप solve करें उसको आसान बना सके यहाँ पर 2 से divide हो रहा है 51 तो 51 को divide नहीं करेंगे क्योंके point में आ जाएगा तो क्या करिए यहाँ पर 2 है और यह 4 है तो 2 को इस पूरी expression अंदर जो दे रखिए उसको 2 से divide कर दिये तो देखिए क्या बचाएगा 51 इसको 2 से divide करेंगे तो सिर्फ 10 बच जाएगा plus 51 minus 1 कितना होता है 50 into 4 को 2 से divide करेंगे तो 2 हो जाएगा simple आसान बनानी है आपको calculation को ठीक है तो s n आपके पास आ गया 51 10 plus 15 into 10 100 तो यह हो गया 51 multiply by 110 अब देखिए 51 की multiplication सिर्फ 11 में है तो 51 की अगर 11 में multiplication करेंगे तो 5, 6, 1 आएगा last में एक 0 लग जाएगा और यही आपका answer होगा 11 की multiplication का shortcut आप सीख लीजे जरूरी है ठीक है और उससे calculation बहुत आसान हो जाती है वैसे भी बहुत आसान है कोई इतनी problem वाली बात नहीं तो इस तरह से आप solution निकालेंगे, question number 8 का वीडियो को pause करके solution का उतारिए next question देखते हैं चलिए students यहां देखते है question number 9 का solution question number 9 है if the sum of first 7 terms of an AP is 49 पहली साथ term का sum जो है वो 49 दे रखा है and that of 17 terms मतलब that of 17 terms का मतलब हो गया अगर that of लिखा होता है इसका मतलब वो यह लिखा है sum of यानि जो शुरू में लिखा है वो ही last way इसका मतलब है that of 17 terms का मतलब हो गया है sum of 17 terms is 289 find the sum of first and terms यह थोड़ा से intelligent question है अच्छा question कियोंकि यहां पर number of terms का sum नहीं महाग रहा आपको end terms general number of terms का sum माग रहा है यहां कोई value नहीं दे रखी है इन की आपको ठीक है final sum जो आपको छो sum निकालना है आपको terms का वो first end terms का निकालना है यहाँ पर है 49 और दे रखा है आपको as 17 जो के है 289 ठीक है तो as 7 का मतलब यह हो गया कि n यहाँ पर 7 है ठीक है और first term और common difference तो आपको पता ही नहीं है ठीक है तो first term और common difference के term में यह चीज हम यहाँ पर लिख लेंगे अगर n की value यहाँ पर 7 लिखनी है थोड़ा सा इधर से 7 is equal to 49 एस 7 का formula लिखने के लिए n की जगा 7 लिखेंगे n over 2 2a plus n minus 1 यानी 7 minus 1 into d is equal to 49 यह आगया आपके पास formula ठीक है आप क्या करेंगे यहाँ पर a और d की term में यह values निकाल लेंगे ठीक है 7 over 2 इधर है यह इधर जाएगा तो 2 over 7 हो जाएगा तो यह हो गया 2a plus 7 minus 1 कितना हो गया 6d is equal to 49 multiply by 7 over 2 है तो 2 over 7 हो जाएगा 7, 7 is a 49 और 7, 2 is a 14 तो यहाँ पर हो गया आपके पास 2a plus 6d is equal to 14 अब इसको फिर से again 2 से divide कर सकते हैं क्योंकर 2, 2 और 2 के multiple में हैं यह सारे तो यहाँ 2 से अगर divide करेंगे तो a plus 3d is equal to 7 हो जाएगा और यह हमारी equation 1 बनेगी equation 2 निकालने के लिए हम क्या करेंगे s 17 को 289 की जगा रखने s 17 is equal to 289 है यह हमें given है ठीक है s 17 का formula लगाएंगे इसी तरह से आपको यहाँ पर formula दुबारा से लिख देता हूँ s n का formula n over 2 into 2a plus n minus 1 into d यह है आपके पास formula यानि n जो है यहाँ पर 17 है ठीक है तो यहाँ पर formula देखेंगे 17 over 2 into 2a plus 17 minus 1 into d is equal to 289 अब देखे 17 का डारेक्ट स्क्वाइर है 289 सेवेंटीन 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 होता है ठीक है तो क्या करेंगे फिर से 17 ओवर 2 इधर लेके जाएंगे तो 2 over 17 हो जाएगा तो हमारे पास होगा 2a plus 17 minus 1 हो गया 16d is equal to 289 multiply by 2 over 17 17 17 जा 289 तो 17 into 2 कितना हो गया 34 ठीक है अब भी देख लिए 2a 16a 34 लिख लेते हैं यहाँ पर फिर से 16d is equal to 34 ठीक है तो 2 से डिवाइड कर सकते हैं पूरी equation को जब 2 से डिवाइड करेंगे तो यह हो जाएगा a plus इसे 2 से डिवाइड करेंगे 8d is equal to कितना हो गया 17 यह equation 2 हो गई दोनों equation को बहुत धिहान से देखिए दोनों equation को हम अगर subtract करेंगे तो आप आराम से d की value निकाल लेंगे और फिर किसी भी equation से a की value हमारी आ जाएगी तो subtract कर दीए equation 2 से equation 1 subtracting equation 1 from 2 2 में से minus करना है 1 को यानि कि 2 उपर रखना है a plus 8d is equal to 17 नीचे रखना है a plus 3d is equal to 7 यानिके minus करना है तो सारे sign change हो जाएंगे a से a कट गया यह होगे 8 minus 3 क्या हो गया 5d is equal to 17 minus 7 हो गया आपके पास 10 तो d की value यहां से आ गई 10 over 5 यानिके 2 ठीक है d की value 2 आ गई यहां पर है अब d की value जब 2 आ गई तो इस equation में d की value रखने के बाद आप a की value आसानी से निकाल सकते हैं ठीक है यहां लिख दीजे putting the value of d in equation 1 equation 1 में d की value रखना हूं में तो आपके पास हो जाएगा a plus 3 into 2 is equal to 7 यानि a is equal to होगा 7 minus 3 to the 6 minus में आ जाएगा a is equal to 1 आ जाएगा तो a की value 1 हो गई d की value 2 हो गई इन दौनों value से आप s n निकाल सकते हैं हमें निकालना क्या है find the sum of first n terms number of terms यहां पर given नहीं है तो n as it is रहेगा n ही रहेगा over 2 2 into 2a a की value क्या है 1 है 2 into 1 plus n minus 1 क्योंके n की value given नहीं है number of terms क्या है n ही है यहां पर चीक है into d d की value है आपके पास 2 तो यह कुछ इस तरह से आ गया तो number यह हो गया n over 2 into 2 plus n minus 1 into 2 2 से काट देंगे इसको तो यह हो गया n यानि 2 से divide कर देंगे पूरे यह divide हो रहा है न इसलिए इसको पूरे को divide कर देंगे यह होगा 1 plus n minus 1 1 तो अट जाएगा यहां पर अब n इसको open कर देंगे bracket को तो यह हो जाएगा 1 plus n minus 1 1 से 1 कैंसल यह हो गया n into n तो sum of n terms आ गया n into n यानि के n square इस तरह से सारी values आती हैं आप यहां से कोई भी term का sum निकाल सकते हैं first 15 term का sum निकालेंगे तो 15 का square 225 इसलिए first 7 terms का जो sum आ रहा था वो 7 का square आ रहा था 49 क्योंके general form आ गई यहां पर sum of first n terms यानि के n square यही आपका answer होगा काफी अच्छा कुशन है कुशन को बहुत दिहान से समझीए s7 दे रहका 49 s17 दे रहका 289 और sn आपको निकालना है तो s7, s17 दोनों की value पुट करेंगे तो a और d की value आ जाएगी a और d की value यहां पर general formula में पुट करेंगे तो आपके पास sn आ जाएगा sn is equal to n square इस तरह से इस कुशन का solution आएगा वीडियो को पॉस करके इस कुशन को उतारिए इसी तरह के बेहतरीन कुशन और इसके solution आपको यहां पर मिलते हैं हमारे चैनल पर बने रहें चैनल को सब्सक्राइब करके बेला रखेंगा बटन जरू दबा देना जल्दी मिलता हूँ अकली वीडियो में